Hey guys, how you, hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि पॉलिटेक्निक के इस ट्रेड में लोगों को जॉब लेने में बड़ी दिक्कत हो रही है। गाइस, कुछ लोगों का कमेंट आया, कुछ लोगों का मैसेज आया कि सर मुझे इस ट्रेड में जॉब लेने में दिक्कत हो रही है, आप कह रहे हो बहुत जॉब है और जॉब ही नहीं है मार्केट में। तो चलो इस पूरे वीडियो में इसका मैं रिप्लाई करता हूं। और पहली बार अगर आप Polytechnic Adda चैनल पे आए हो, चैनल सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो क्या ऐसी प्रॉब्लम आ गई, क्या ऐसी चीज़ आ गई जिसकी वजह से ये इशू आ रहा है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। देखो गाइस, एक ऐसा ट्रेड जिस पे थोड़ा हंगामा मचा हुआ है। मैंने वीडियोस बनाए, आप लोगों ने देखा, लेकिन मल्टीपल लोगों ने उस पर रिव्यूज़ दिया कि सर अभी प्रॉब्लम चल रहा है। लोग कह रहे हैं कि सिविल इंजीनियरिंग के बाद जॉब नहीं मिल रही है। सिविल इंजीनियरिंग कोई कह रहा है मैं छः साल से कर रहा हूँ, कोई आठ साल से, कोई पाँच साल से, कोई एक साल से, कोई दो साल से, ऐसे कर रहे हैं। मल्टीपल कमेंट आए, लोगों के मैसेज आए, तो मैंने कहा चलो वन ऑन वन ऐसे रिप्लाई करना तो आ, आसान नहीं है। आप लोग इतनी बड़ी फैमिली बन चुके हो, बीस हज़ार के करीब में फैमिली मेम्बर हैं। और तो मैंने कहा देखो जो सिविल इंजीनियरिंग है ना, वहाँ पे प्रॉब्लम कहाँ आ रही है आपको जॉब लेने में। सबसे बड़ी बात यह है ना कि आप एग्जैक्ट प्रोजेक्ट के लोकेशन पे पहुंच रहे हो कि नहीं, मेरे को ये जानना है। कमेंट करके बताइएगा आप लोग कि क्या कितने लोग प्रोजेक्ट लोकेशन पे पहुंचे। रियल एस्टेट की मार्केट गाइस, जब जब मैं न्यूज़ खोल के देख रहा हूँ, रियल एस्टेट की मार्केट बहुत तेज बूम कर रही है। अगर मार्केट बूम कर रही है तो बिना सिविल इंजीनियर के एड ऑन हुए ये बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम कैसे चल रहा है? किसी भी कोने में चले जाओ। अब आप ये सोचो कि मैं अपने घर पे या गांव पे हूँ, यहीं गांव के बगल में प्लांट चल रहा है या प्रोजेक्ट चल रहा है, वहीं गया, इंटरव्यू ने मना कर दिया, मैं चला आया, उसके बाद आके वीडियो पे कमेंट कर रहा हूँ कि सर आपने ऐसे बनाया। भाई जूते तो घिसने पड़ेंगे, पहली जॉब है, मेहनत तो करनी पड़ेगी, पहली जॉब है, इंटरव्यू तो अच्छे से देना पड़ेगा। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि मार्केट में इशू नहीं है, लेकिन आप वहां तक गाइस पहुंचो तो सही। ट्रस्ट मी, आप आठ से दस इंटरव्यू दो, कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन जरूर हो। हिम्मत मत हारो यार। वो पहली जॉब लेने के लिए सबको मेहनत करनी पड़ती है। मैं भी अपनी पहली जॉब लेने के लिए छः से सात महीने वेट किया था, पहली जॉब लेने के लिए। तो सोचो ना गाइस, फर्स्ट जॉब जो होती है काफ़ी स्पेशल होती है और उसके लिए एफर्ट डालना पड़ेगा आपको। आपको मैं बोलता हूँ मॉक इंटरव्यू की तैयारी करो, अपने टेक्निकल पोर्शन पे ध्यान दो, अपने प्रैक्टिकल नॉलेज पे ध्यान दो, इन सब चीज़ों पे फोकस करना पड़ेगा।
बहुत पहले से जो लोग बेरोजगार हैं वो होपलेस हैं, मैं बता दूं नब्बे परसेंट ऐसे लोग हैं जो कोरोना से पहले पास आउट हुए, जॉब नहीं लगी, और कोरोना के बाद जो पास आउट हुए, ड्यूरिंग कोरोना हुए, उनकी जॉब नहीं लगी। बाकी चीज़ें धीरे धीरे सही चल रही हैं। अब वो जो लोगों की जॉब नहीं लगी है उनको एडजस्टमेंट करने में इशू हो रही है, क्योंकि उन्होंने काफ़ी टाइम बिता दिया, उनको लग रहा है अरे यार अब मैं क्या करूँगा, कैसे करूँगा। तो गाइस मैं आपको बता दूँ ना, आपको एक डेडिकेटेड वे में चलना पड़ेगा, एक सही तरीके से चलना पड़ेगा और अच्छे से चलना पड़ेगा। जब तक आप एक डेडिकेटेड वे में नहीं चलोगे, सही तरीके से नहीं चलोगे, अच्छे से नहीं चलोगे, गाइस आपका करियर आगे नहीं बढ़ पाएगा, आप जॉब नहीं ले पाओगे सिविल इंजीनियरिंग के बाद। तो देखो, मल्टीपल जगहों पे जाओ, मेट्रो सिटीज़ में जाओ, और जहाँ प्रोजेक्ट चल रहे हों वहाँ पे जाओ। बहुत सारे गवर्नमेंट प्रोजेक्ट भी निकल रहे हैं जिसमें फ्रेशर की भर्ती हो रही है, उसके टेंडर को भी आपको देखना पड़ेगा कि कहाँ पे हो रही है। एनटीपीसी में भी निकल रहा है, बीएचईएल में भी निकल रहा है, बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट निकल रहे हैं। आपको जानना ज़रूरी है। आप पढ़ोगे नहीं, देखोगे नहीं, अप्लाई नहीं करोगे तो घर में बैठ के तो नहीं मिल पाएगा सिविल इंजीनियर की जॉब। चलिए, अगर किसी को बुरा लगा हो तो उसके लिए मैं सॉरी पहले ही बोल दे रहा हूँ। और वीडियो में इतना ही। जो लोग Telegram पे वहाँ भी ज्वाइन करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.